राजनीतिक मामलों में उनके अपने विचार है समय समय पर वे कारिकरताओं से चर्चा करती रही है अगर उन्होंने किनी विश्यों पर पार्टी के कुछ वरिष्ट लोगों से बात की हो तो इसमें आश्चरी की क्या बात है इसमें नई बात क्या है प्रियांका गांधी ने आज मुलाकात की थी राहूल गांधी के घर पर कॉछ राजनितिक चर्चा करने के लिए कॉंगर्स मार्टी के वरिष नेताओं के साथ तो इसमें कुछ भी अजीब नहीं है इसमें कुछ भी नया नहीं है क्योंकि प्रियांका गांधी पहले भी चुनाव प्रचार के दौरान राहूल गांधी के चुनाव प्रचार के लिए सक्रिया रही है नेताओं से प्रियांका कि बात में आश्चर्य की कोई बात नहीं है इसमें कोई नई बात नहीं है नेताओं से प्रियंका गांधी की बात जो आज हुई राहूल गांधी के घर पर तब जब कि राहूल गांधी नहीं थे उसको लेकर जनार दुएदी ने कहा कि नेताओं से प्रियंका गांधी की मुल प्रियंका गांधी एक महत्तुपूर्ण राजनीतिक परिवार की सदस्य है भले ही वे शक्रिय राजनीति में हिस्सा लेती न दिखाई देती हो लेकिन वे भारती राष्टिय कॉंग्रिस की शक्रिय सदस्य एक लंबे अर्शे से हैं अमेठी और राय बरेली में वे चुनाओ का काम देखती रही है अब भी देख रही है राजनीतिक मामलों में उनके अपने विचार है समय समय पर वे कारिकरताओं से चर्चा करती रही है अगर उन्होंने किनी विशयों पर पार्टी के कुछ वरिष्ट लोगों से बात की हो तो इसमें आश्चरी की क्या बात है इसमें नहीं बात क्या है प्रियांका गांधी की मुलाकात जो राहूल गांधी के घर पर आज हुई कॉंगर्स पार्टी के वरिश नेताओं के साथ उस पर कॉंगर्स पार्टी के महासचर जनार दिंद्वेदी का कहना है कि इसमें कोई आश्चार्य की बात नहीं है प्रियंका गांधी एक एहम राजनितिक परिवार की सदस्से हैं भले ही सक्रिय राजनीती में सामने आकर हिस्सा ना लेती हो लेकिन लगातार वो अमेठी और राय बरेली में चुनाप पचार करती रही है और समय सबर पर कॉंग्रस के कारे करताओं और नेताओं से भी मुलाक कॉंग्रस पार्टी की वरिशनेताओं के साथ इसमें कुछ भी आश्चर यह जनक नहीं है कुछ भी हैरान होने वाला नहीं है ये कहना था जनार दा दुवी इदी का मेठास्व चेसे मुलाकादी सामने आई है उसके बाद एक बड़ा सवाल जरूर सामने है जिस पर ABP News शाम 6 बजे आपके सामने लेकर आएगा बड़ी बहस क्या इस तरह से Congress Party बदलेगी